हाय किड्स, मैं मृत्युंजय और आज आप lession 8 करने जा रहे हैं abacus की। अभी तक आपके पास ये सीट अवेलेबल नहीं है तो आप talent India S L at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं, आपको ये सारी सीटें अवेलेबल करवा दी जाएगी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये पहला टास्क में जो हमारी वैल्यू है वो 5 है। ये 5 इसलिए है कि यहाँ पे हमारी वैल्यू 0 है इस रोड पे, बस, बट इस रोड पे आप देखेंगे तो हमारी वैल्यू जो है वो 5 है। उसी तरीके से हम दूसरे रोड की बात करें तो दूसरे रोड पे हमारी वैल्यू 0 है, बट यहाँ पे हमारी वैल्यू 9 है, यानी कि टोटल जो वैल्यू हुई हमारी वो 9 हो गई। तीसरे टास्क की बात करें यहाँ पर तो थर्ड नंबर में आप देखेंगे कि यहाँ पे जो वैल्यू है वो 1 है और यहाँ पे वैल्यू 4 है, यानी कि टोटल नंबर ऑफ 14। और इसकी बात करें तो हमारी जो नंबर है वो 10 है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे फर्स्ट रोड में यहाँ पे 1 है, लेकिन यहाँ पे सेकेंड में क्या है, 0 है, यानी कि 1 0 10। 5 नंबर टास्क की बात करें तो यहाँ पर जो हमारी वैल्यू है 11 है। इसको आप डायरेक्टली देख सकते हैं, 1 एंड 1 11, यहाँ पर जो वैल्यू है वो 0 है। 6 नंबर में हमारी जो वैल्यू है वो 2 है, क्योंकि यहाँ पर जो वैल्यू है वो 0 है, लेकिन यहाँ पे हमारी वैल्यू क्या है, 2 है। तो इस तरीके से हमारी वैल्यू यहाँ पे 2 होगी। 7 नंबर पॉइंट को देखें तो यहाँ पर हमारी वैल्यू 0 है, बट यहाँ पे हमारी वैल्यू क्या है, 4। तो टोटल 7 नंबर की वैल्यू जो हुई हमारी वो 7 हो गई। आठवें पॉइंट की बात करें यहाँ पर तो इसमें हमारी वैल्यू जो है वो 12 है। यहाँ पर देखेंगे 1 है हमारी वैल्यू और यहाँ पे जो वैल्यू है वो 12 है, सॉरी 2 है। तो इस तरीके से 1 एंड 2 12। 9 नंबर पॉइंट की बात करें तो 9 नंबर पॉइंट में आप देखेंगे कि यहाँ पर वैल्यू 1 है और यहाँ पर वैल्यू 5 है, यानी कि 1 5 15। यहाँ पे हमारी देखेंगे तो यहाँ पे 0 है। तो ये मैं पिछले क्लास में आपको बता चुका हूँ कि अब आपको काउंटिंग जो करनी है वो डायरेक्ट देख के बतानी है कि ये टोटल नंबर कितने हैं। सपोज कि ये नंबर की बात करें 10 नंबर की, तो आपके माइंड में डायरेक्ट आ जाना चाहिए कि एक्चुअल में ये नंबर क्या है, तभी आपको abacus करने का फायदा मिलेगा, अदरवाइज आपको abacus का ज़्यादा फायदा नहीं मिलेगा। तो आपको गेस करना है कि ये नंबर क्या है, तो ये हमारा 18 है। अब 18 कैसे है, 1 एंड 5 3। अब इन कॉम्बिनेशन को आपको अपने माइंड में ही कैलकुलेट करना होगा। तो जब माइंड में आप कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू निकल के आएगी 18। तो आज के लिए हम इतना ही, और thanks for watching this video.